दोस्तों, मेरे चैनल पर आप नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक उसके बगल में नोटिफिकेशन का बेल है उसको क्लिक कर दीजिएगा लेटेस्ट वीडियो अपडेट पाने के लिए। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, जब भी मेरा वीडियो देख रहे हैं तो स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखिएगा, जो कि आपको अच्छी तरह से समझ में आएगी।
Welcome friend, welcome to my channel Nagaland genius electronic. दोस्तों आज आपको हम microtek inverter four high voltage out problem का सोल्यूशन हम बताएंगे इस वीडियो में। दोस्तों ये पार्ट रहेगा आपका थ्री, ठीक है। तो इसमें हम लोग प्रॉब्लम बताएंगे, अगर inverter आपका high voltage दे रहा है तो कौन सा सेक्शन का ये प्रॉब्लम होता है। तो आप देख सकते हैं ये सर्किट डायग्राम है यहाँ पे, और सर्किट में हम मार्किंग किए हैं आपको कहाँ से फॉल्ट फाइंडिंग करनी है। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं डायग्राम की तरफ। यहाँ पे देख सकते हैं इस डायग्राम से हम लोग अच्छी तरह से समझेंगे, उसके बाद हम लोग सर्किट में भी चलेंगे, कौन सा लेकर कौन सा लोकेशन में कौन सा कंपोनेंट खराब होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये जो मेन ट्रांसफार्मर होता है उसमें आपका दो लूप निकाला जाता है आउटपुट के लिए। लेकिन दोस्तों ये जो दो लूप होते हैं ये चार्जिंग में काम करते हैं, यानी कि चार्जिंग जो हाई लो के लिए काम करते हैं, वोल्टेज कम होने पर चार्जिंग को ये बढ़ाने का काम करता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो पहला लूप है 250 वोल्ट के लिए है और दूसरा जो है आपका 360 वोल्ट के लिए है। तो यहाँ पे जो दो सप्लाई निकलती है वो जाता है रिले में, रिले वन में जाता है सप्लाई, वो एनओ में होता है 250 का कनेक्शन लूप का, और एनसी में होता है 360 वोल्ट का कनेक्शन, ठीक है, लूप का। और यहाँ पे देख सकते हैं कॉमन जो होता है यहाँ से आउटपुट में ये चला जाता है, जो कि जो सिलेक्शन करेगा वो आपको आउटपुट में वोल्टेज देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो रिले की कॉइल होती है ए वन ए टू, तो एक आपका जो सीधा होता है वहाँ पे 12 वोल्ट सप्लाई डायरेक्ट कनेक्टेड ये हो जाता है, ठीक है। और जो दूसरा सिरा होता है वो ट्रांजिस्टर से कनेक्टेड होता है, जो कि कलेक्टर से होता है। देख सकते हैं आप, ये कलेक्टर है, ये बेस है, ये इमीटर है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो कलेक्टर से जो कनेक्ट होता है वहाँ पे आपको जो है कि अगर ये माइक्रो आईसी से जो सप्लाई निकलती है, अगर स्विच को ऑन करेंगे तो इस पीरियड में सप्लाई निकलेगी, तो यहाँ पे जो ये ऑन होगी, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं फाइव वोल्ट आपको देखने को मिलेगा, जब स्विच ऑन रहेगा तो यहाँ फाइव वोल्ट आपको देखने को यहाँ पे मिलेगा। और ये फाइव वोल्ट आपका जाएगा कहाँ पे, इसकी बेस पे। बेस पे आपको यहाँ पे 0.7 वोल्ट देखने को मिलेगा। जब यहाँ पे बेस पे जब सप्लाई आ जाएगी, ये एन पी एन ट्रांजिस्टर है, यानी कि पॉजिटिव जब सप्लाई आएगी तो यहाँ पे जो इमीटर और कलेक्टर है आपस में जुड़ जाएंगे, ठीक है, आपस में जुड़ जाएंगे, यानी कि ऑन हो जाएंगे। जब ऑन हो जाएंगे तो यहाँ का जो इमीटर की जो सप्लाई है, यानी ग्राउंड है, ये, ये ग्राउंड आपको रिले के कोइल में सप्लाई चली जाएगी, यानी कि ये हो जाएगा नेगेटिव, ये हो जाएगा पॉजिटिव। तो ये रिले ऑन हो जाएगा, जब ऑन हो जाएगा उस पीरियड में आपका एनओ से ये कनेक्टेड हो जाएगा, देख सकते हैं आप। और जब ये सेक्शन काम नहीं करेगी तो ये कॉमन का जो कनेक्शन एनसी से रहेगा, तो यानी कि 300 वोल्ट आपको 360 वोल्ट देखने को आउटपुट में ये मिलेगा, जो कि घर के जो अप्लायंसेस हैं महंगे महंगे वो सब ख़राब हो सकते हैं। तो ये सेक्शन आपका जो है कि देखना है। और मैक्सिमम प्रॉब्लम high voltage की इस सेक्शन से आती है, ज़्यादातर इसमें रिले ख़राब हो जाता है। रिले ख़राब होने पर क्या होता है दोस्तों, यहाँ से डायरेक्ट ये कनेक्टेड हो जाता है। जैसे आप battery से जब चलाएंगे तो 360 वोल्ट जो है आपको आउटपुट में देखने को मिलेंगे, जो कि एक्सेस वोल्टेज है और घर के अप्लायंसेस ख़राब कर देता है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे अगर वोल्टेज ज़्यादा दे तो आपको यहाँ पे ये रिले को चेक करना है। रिले को बाहर निकाल के आपको यहाँ पे सप्लाई दे के चेक कर लेना है। कॉमन जो है एनसी में रहेगा और जब इसमें सप्लाई देंगे तो एनओ में ये कनेक्ट हो जाएगा। तो ये रिले सही है, आप वापस लगा दीजिए। उसके आगे जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक आपका जो है कि डायोड है, देख सकते हैं D twenty three S M D diode है, एम सेवन इसमें मार्किंग की गई है, इसकी नंबर है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जीना डायोड है जो कि ये पंद्रह वोल्ट का है, ठीक है, ये पंद्रह वोल्ट का है। यहाँ पे ये अगर शॉर्ट हो जाएगी तभी भी ये रिले वर्क नहीं करेगी, तो आपको दोनों डायोडों को भी चेक कर लेना है। उसके आगे जाएंगे तो यहाँ पे ट्रांजिस्टर को आपको चेक करना है। एन पी एन ट्रांजिस्टर है, ये ख़राब होने पर भी आपका ये रिले वर्क नहीं करेगा, तो आपको यहाँ पे ये ट्रांजिस्टर को भी चेक कर लेनी है। उसके बाद में अगर यहाँ पे ये ट्रांजिस्टर ओके आपको मिल रहा है, उसके बावजूद भी अगर ये वर्क नहीं कर रहा है तो आपको यहाँ पे एक रजिस्टर देख सकते हैं टू पॉइंट टू के का है, जो कि इसकी लोकेशन यानी कि इसकी सीरियल नंबर है आर सेवेंटी एट, तो आपको यहाँ पे ध्यान देना है। उसके बाद आगे जाएंगे तो माइक्रो आईसी देख सकते हैं, ये माइक्रो आईसी है, ये कमांड आईसी है, इसी से जो कि रिले को रिले को ऑपरेट करने के लिए सिग्नल मिलती है। तो यहाँ पे आपका जो है कि सिक्सटीन आईसी की जो पिन नंबर सिक्सटीन है, यहाँ से ये कनेक्टेड है। पिन नंबर सिक्सटीन पे आपको जीरो वोल्ट देखने को मिलेंगे जब आपका स्विच ऑफ रहेगा। जैसे ऑन करेंगे तो यहाँ पे फाइव वोल्ट आपको देखने को मिलेंगे, जो कि ये ट्रांजिस्टर को स्विच करने के लिए यहाँ पे वोल्टेज ये आता है, ठीक है। तो यहाँ पे जब फाइव वोल्ट आएगा तो आएगा, यहाँ पे वोल्टेज को ड्रॉप करके यहाँ पे zero point seven volt transistor on करने के लिए वोल्टेज दिया गया है, ठीक है। तो जब यहाँ पे पॉजिटिव सप्लाई आएगी तो ये ट्रांजिस्टर ऑन हो जाएगा, ये रिले ऑन हो जाएगी, और जब ऑन हो जाने पर यहाँ पे जो लूप है वो आपका दो सौ, दो सौ पचास में ये कनेक्ट हो जाएगा और आपको आउटपुट देगा दो सौ पचास वोल्ट। देख सकते हैं ये सर्किट है, थोड़ा सा फोटो थोड़ा छोटा कर लेते हैं क्योंकि बड़ा होने पर ये पूरा कवर नहीं हो पा रही है, देख सकते हैं आप। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये रिले है, जिस, जो, जो रिले को ये सिलेक्शन करता है ये वो रिले है। यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ चालीस वोल्ट यहाँ पे सप्लाई दी गई है, और यहाँ पे 200 वोल्ट दिया गया है, देख सकते हैं। 140 वोल्ट आप देख सकते हैं एनओ सेक्शन है ये, यानी कि नॉर्मली ये कनेक्शन रहेगा। यहाँ पे 200 का देख सकते हैं, ये जो 200 का है ये नॉर्मली कनेक्टर से ये कनेक्ट होगा, जिससे यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह ये कनेक्शन होगा यहाँ पे। और 140 का आपका एनओ में कनेक्शन होगा। तो डिफ़ॉल्ट में आप देख सकते हैं 200 रहता है ये कनेक्शन, लेकिन 200 ये कनेक्शन ये 200 बताया गया है, ये 140 बताया गया है, ये चार्जिंग के पीरियड में होता है। जब जैसे ही जब inverter काम करता है उस पीरियड में यहाँ पे आपका 250 वोल्ट, यहाँ पे 360 वोल्ट का आसपास हो जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो 360 है ये एनसी से कनेक्शन हो जाएगी। ये रिले वर्क नहीं करेगी तो आपको यहाँ पे high voltage देखने को मिलेगा। तो आपको रिले को चेक कर लेना है। और देख सकते हैं एक जो है रिले एक का सीधा जो है आपका डायरेक्ट पॉजिटिव से ये कनेक्टेड है, देख सकते हैं यहाँ पे। और एक सीधा जो है आपका ट्रांजिस्टर से कनेक्टेड है, ट्रांजिस्टर के जो कि कलेक्टर से कनेक्टेड है। तो इसके बीच में दो डायोड लगे हुए हैं, ये डायोड भी ख़राब होने पर आपका जो कि रिले वर्क नहीं करेगी और रिले ख़राब होने पर भी वर्क नहीं करेगा। तो उसके आगे हम चलेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं ट्रांजिस्टर क्यू ट्वेल्व इसकी लोकेशन है और वन एफ है, एन पी एन ट्रांजिस्टर है। इसकी बेस पे आपको जीरो पॉइंट सेवन वोल्ट देखने को मिलेगा जब ये आपका माइक्रो आईसी ऑन रहेगा। और इमीटर ग्राउंड है तो यहाँ पे जीरो वोल्ट रहेगा ही, और यहाँ पे कलेक्टर में आपको जीरो वोल्ट देखने को मिलेगा जब ये ट्रांजिस्टर ऑन हो जाएगा। और यहाँ पे अगर वोल्टेज जीरो पॉइंट सेवन वोल्ट देखने को ना मिले तो यहाँ पे आपको रेजिस्टेंस भी यहाँ पे चेक कर सकते हैं, R seventy eight two point two K का है ये रेजिस्टेंस, तो आपको यहाँ पे चेक कर लेना है। और आगे जाएंगे माइक्रो आईसी, माइक्रो आईसी के पिन नंबर सिक्सटीन से ये कनेक्टेड है। तो हो सकता है आपका माइक्रो आईसी भी ख़राब हो, माइक्रो आईसी ख़राब होने पर भी आपका ये रिले ऑन नहीं होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले जब स्विच को ऑन करेंगे उस पीरियड में आपको यहाँ वोल्टेज चेक कर लेनी है, फाइव वोल्ट लगभग आपको यहाँ पे आउटपुट देगा जब स्विच ऑन हो जाएगा। तो उस वोल्टेज को रिड्यूस करके यहाँ पे वोल्टेज जीरो पॉइंट सेवन वोल्ट देखने को मिलेंगे। तो आपको यहाँ कंपोनेंट ये चेक कर लेना है। अगर वोल्टेज हाई देने पर आपका ऐसा प्रॉब्लम आता है तो इतने सारे जितने मैंने कंपोनेंट बताई है ये सब चेक कर लेना है आपको, ठीक है। और यहाँ इस रिले की प्रॉब्लम होती है हाई लो, लेकिन दोस्तों ये रिले एक्चुअली आपका चार्जिंग में ये काम करता है, लेकिन कभी ये रिले ख़राब होने पर इसमें जो 260 360 वोल्ट है वो आपका आउटपुट में देखने को मिल जाता है, जो कि घर के अप्लायंसेस ख़राब कर देते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ नेक्स्ट में आपको हम पार्ट आपका फाइव के बारे में बात करेंगे। नहीं आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ठीक उसके बगल में नोटिफिकेशन का बेल है उसको क्लिक कर दीजिएगा लेटेस्ट वीडियो अपडेट पाने के लिए। तो दोस्तों आज इतना ही, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।